हाय एवरीवन सो कैसी रही आप लोगों की होली? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड आज की रेसिपी है मटर कचौड़ी, यानी कि मटर की कचौड़ी। सो, देखिए एंड मुझे बताइए कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो से।
आइए देख लेते हैं इसके लिए क्या चाहिए हमें। सबसे पहले स्टफिंग के लिए हमें मिक्सचर बनाना है। उसके लिए मैंने मटर लिया है 250 ग्राम्स, लहसुन की कलियाँ लिए हैं सेवन एट। मसालों में हमें हल्दी, नमक, गरम मसाला एंड लाल मिर्च चाहिए। अब डो बनाने के लिए देख लेते हैं। आटा लिया है मैंने थ्री कप्स अराउंड, कसूरी मेथी one teaspoon, oil and water लेंगे। चलिए सबसे पहले हमें इस मटर को एंड लहसुन को एक साथ ग्राइंड करना है। एक थोड़ा सा दरदरा पेस्ट बनाना है, क्रम्बली पेस्ट, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करिएगा। देखिए ग्राइंड कर लिया है मैंने। अब इसे हम फ्राई करने के लिए एक पैन चढ़ाते हैं। इसमें ऑयल डालिए। आप चाहो तो लहसुन को स्किप भी कर सकते हो, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बट अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इस प्रोसेस को स्किप कर सकते हैं। जीरा डालेंगे इसमें हम। इसे भी क्रैकल होने तक वेट करेंगे। मसाले भी सारे हम ऑयल में ही डालते हैं। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एंड गरम मसाला वन टीस्पून डालेंगे। इसे मिक्स कर लीजिए एंड एक मिनट तक इसमें ऑयल में पकाएंगे इन्हें। गैस का फ्लेम लो रखिएगा। चलिए इसमें अपना मटर का जो पेस्ट बनाया हमने वो डाल लेते हैं। ये हम स्टफिंग के लिए बना रहे हैं, तो हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक एकदम ड्राई नहीं हो जाए एंड अच्छे से भुन नहीं जाए एंड मटर का कच्चापन निकल जाए अच्छे से। सॉल्ट डाल लेंगे इसमें हम। मिक्स कर लीजिए।
फ्लेम मीडियम रखिएगा, ना बहुत ज़्यादा हाई ना बहुत ज़्यादा लो, वरना ये जल जाएँगे। ये देखिए बीच बीच में इसे चलाते भी रहिए, नीचे से भी स्क्रेप आउट कर दीजिए। चलिए जब तक ये मिक्सचर हो रहा है तब तक हम डो की तैयारी कर लेते हैं। आटा ले लीजिए इसमें। डो में हमें मोइन लगाना है क्योंकि हम कचौड़ी बना रहे हैं एंड कचौड़ी थोड़ी क्रिस्प एंड खस्ता बने, इसके लिए हम मोइन लगाते हैं। तो मोइन के लिए हम वन टेबलस्पून ऑयल भी ऐड करेंगे डो में। कसूरी मेथी डाल दिया है मैंने। नमक एक पिंच डाल दीजिए। ऑयल डालूँगी मैं वन टेबलस्पून। जितना अच्छा मोइन लगेगा उतनी अच्छी कचौड़ियाँ बनती हैं, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। मिक्स कर लीजिए। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे नीट करेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा नीट नहीं करना है रोटी के आटे की तरह, इसे हम बस बाइंडिंग फॉर्म में कर, कर देंगे, क्योंकि कचौड़ी का आटा थोड़ा हार्ड ही रहता है एंड तभी कचौड़ियाँ क्रिस्प बनती हैं, तो इसे बहुत ज़्यादा नीट मत करिएगा। ये देखिए मेरा डो रेडी हो गया है। इसे हम टेन मिनट्स के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। यहाँ देखिए मिक्सचर हाफ डन हो गया है ऑलमोस्ट। नीचे से भी स्क्रेप कर लीजिए। दो मिनट के लिए और पकाएंगे इसे। देखिए ऑलमोस्ट डन है मिक्सचर, अच्छे से ड्राई आउट हो गया है ये एंड पक भी गया है। इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। पैन में रहेगा तो जल्दी ठंडा नहीं होगा क्योंकि पैन गर्म है। एंड अच्छे से कूल डाउन होने के बाद ही हम इसकी स्टफिंग करेंगे। अगर आप गरम-गरम स्टफ़ कर दोगे तो कचौड़ियाँ फट जाएंगी एंड आपका ऑयल तो ख़राब होगा ही एंड कचौड़ियों से स्टफिंग भी निकल जाएगा। ये देखिए इसको मैं रख दे रही हूँ थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। ऑयल चढ़ा दीजिए आप गर्म होने के लिए। इसमें हमें कचौड़ियाँ तलना है।
डो के पोर्शंस निकाल लेती हूँ मैं। जितनी बड़ी आपको कचौड़ी चाहिए उतना डो आप निकालिए। इसमें से आप थोड़ा सा अलग से आटा भी डस्ट कर सकते हो अगर आपको ज़रूरत लगे तो, या ऐसे भी बनाइए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बीच में एक वेल सा बना लेंगे एंड इसमें हम स्टफिंग डालेंगे। अच्छे से प्रेस करते हुए स्टफिंग डालिए ताकि ये अच्छे से स्टफ़ हो जाए एंड हर बाइट में स्टफिंग आए। इसे हम क्लोज़ कर लेते हैं, सील कर दीजिए अच्छे से। दूसरा भी मैं ऐसे ही बनाऊंगी। बीच में वेल बनाइए, स्टफिंग डालिए इसमें, स्पून की हेल्प से प्रेस कर दीजिए अंदर की ओर। सील कर दीजिए इसे। ये देखिए सारे पेड़े मैंने बना के रख लिए हैं ऐसे ही। अब मैं इसे रोलिंग पिन की हेल्प से अच्छे से रोल कर लूँगी, बेल लूँगी कचौड़ियों को। हल्के हाथ से इन्हें बेलना है आपको, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है वरना ये स्टफिंग बाहर आ सकती है। एक बार में मैं तीन चार बना के रख लेती हूँ, वरना ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है अगर आप एक एक बनाते हो तो। थोड़ा सा आटा डस्ट कर रही हूँ। आप चाहो तो ऑयल लगा के भी इसे आप रोल कर सकते हो, ऑयल लगा के भी बेल सकते हो, बट इससे एक्स्ट्रा ऑयल इसमें जाएगा इसलिए मैं इसको नहीं कर रही हूँ। चलिए हम अब कचौड़ियों को डीप फ्राई करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तभी आपको इसमें डिप करनी है कचौड़ियाँ। मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे।
इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक हमें पकाना है। ये देखिए कितनी क्रिस्प हो गई हैं ऊपर से। एंड कचौड़ियाँ गोल्डन ही अच्छी लगती हैं, तो इन्हें आप मीडियम फ्लेम पे या मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से तलिएगा। इसको निकाल ले रही हूँ मैं। आप चाहो तो इसे टिश्यू पेपर पर निकाल सकते हो, एक्स्ट्रा ऑयल ड्रेन हो जाएगा उसमें। हल्के हाथ से इसको प्रेशर दीजिए। वैसे तो इसमें मोइन काफ़ी है तो ये स्क्रिप अच्छे से क्रिस्पी बनेगी। सारी कचौड़ियाँ हम ऐसी बना लेंगे। ये देखिए गोल्डन हो गए हैं। एक्सेस ऑयल ड्रेन कर दीजिए किचन टॉवल या टिश्यू पेपर पर निकाल के। सारी कचौड़ियाँ ऐसी बना लीजिए। ये देखिए मटर कचौड़ियाँ रेडी हो गई हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी कचौड़ी बनती है। एंड मुझे भी कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी। Thank you.